जब मैं मार्केट में आया और मैं Trading में बार बार लॉस कर रहा था तो मैं एक चीज़ तो समझ गया था कि Trading में अगर मेरा लॉस हो रहा है तो कहीं ना कहीं ये पैसे ज़रूर जा रहा होगा और वो मेरा पैसा लेके गया है तो कल मैं वो भी उसका पैसा लेके मैं अपना पैसा ज़रूर लूँगा और उसका पैसा भी साथ में रिटर्न लेके आऊँगा। मैं एक दिन प्रॉफिटेबल trader ज़रूर बनूंगा, क्योंकि देखो मार्केट में अगर किसी का लॉस हो रहा है, नाइन्टी परसेंट लोगों का लॉस हो रहा है तो टेन परसेंट लोगों का तो ज़रूर प्रॉफिट होता होगा। और सोचो कि नाइन्टी परसेंट लोगों का पैसा वो टेन परसेंट लोग खा रहे हैं तो भाई वो कितना ज़्यादा पैसे कमा रहे होंगे। मेरे भी कुछ दोस्त हैं जो कि महीने का पाँच पाँच लाख दस दस लाख रुपया Trading से कमा रहे हैं। तो मैंने सोचा कि भाई ये सब कमा रहे हैं तो मैं भी कमा सकता हूं। और फिर स्टार्ट हुआ सीखने का गेम। सबसे पहले तो लॉस का गेम स्टार्ट हुआ। लॉस का गेम कैसे स्टार्ट हुआ कि मैंने Trading ही स्टार्ट किया था पैसा कमाने के लिए और पैसे क्वाइक पैसे कमाने के लिए, जल्दी से पैसे कमाने के लिए मैंने स्टार्ट किया। और क्या हुआ कि बिना कुछ सीखे समझे मुझे लगा कि मार्केट ऊपर जा रहा है तो भाई बाई कर लो, नी, नीचे जा रहा है तो भाई सेल कर दो, सेल कर दो, बस यही चीज़ था। मैं आया मार्केट में कॉल ऑप्शन बाई कर लिया, बाई कर लिया, एक दो दिन प्रॉफिट हुआ तुक्का मार के, फिर एक्सपायरी आया और सारा के सारा कैपिटल चला गया। फिर कैपिटल ऐड किया, फिर से जा गया जीरो। फिर मैं सोचा कि भाई दो बार कैपिटल जीरो हो गया तो अब की बार क्या करता हूँ, सीख लेता हूँ या कुछ स्ट्रेटजी वगैरह जान लेता हूँ। धीरे धीरे पता चल गया, वीडियो वगैरह देखता था, ये स्ट्रेटजी पे ये प्रॉफिट क्या, ये स्ट्रेटजी पे ये प्रॉफिट क्या। फिर मैं लोगों का कोर्स बाई करने लगा। टेलीग्राम पे पहले बाई किया। टेलीग्राम पे बाई करने के बाद क्या होता है, टेलीग्राम से आप कोई कोर्स बाई करते हो, एक दो दिन वीडियो देखते हो, दो तीन वीडियो देखते हो और उसके बाद छोड़ देते हो, क्योंकि पचास सौ रुपया में आपको टेलीग्राम का वीडियो मिल जाता है। धीरे धीरे क्या किया कि फिर मैं कोर्स बाई किया, नौ हज़ार आठ हज़ार का कोर्स मैंने बाई किया। हुआ क्या कि वो भी कोर्स फेक निकला, फेक निकला। फेक इन द सेंस, देखो वो वीडियो में सिखाया हुआ है, लेकिन हम किसी का कोर्स या स्ट्रेटजी भाई करते हैं ना तो हमें लगता है कि अब भाई कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, इस चीज़ को फॉलो करेंगे और क्या करेंगे, पैसा कमाना स्टार्ट कर देंगे। लेकिन हुआ क्या कि हम उस चीज़ को फॉलो नहीं किए, हम उसको सीखे नहीं, क्योंकि वो ऐसा कुछ सीक्रेट चीज़ बताया नहीं जिससे प्रॉफिट बन सके। और एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, मार्केट में ऐसा कुछ भी सीक्रेट चीज़ नहीं होता है, जो आप देख रहे हो वही दूसरे लोग देख रहे हैं, बस उसका आपका क्या होना चाहिए। मैं एक, मेरा एक करीबी दोस्त है, वो मुझे बताया, वो अभी लॉस कर रहे हैं मार्केट में, और वो मुझे नहीं बता रहे थे कि भाई मैं मार्केट में लॉस कर रहा हूँ। वो उसको लगा कि राज भाई ने आ, उसके ऊपर उसका मजाक बना देगा, ओके, क्योंकि मैं एक प्रॉफिटेबल trader हूँ, वो लॉस मेकिंग trader है। फिर वो कॉल किया, कल ही कॉल किया था, कल फ्राइडे था, कल कॉल किया, राज भाई मैं ऐसे ऐसे लॉस कर रहा हूँ, ओके। तो मैंने बताया कि क्या मतलब, मैं तो उसको डी टू स्ट्रेटजी भी दिया था जो मेरा पर्सनल स्ट्रेटजी, तो वो बोला कि भाई सब कुछ सही है, स्ट्रेटजी पे दिखता है कि भाई एंट्री होने वाला है, और बार बार जब एंट्री मैं नहीं करता हूं वो उस टाइम वो प्रॉफिट दे देता है, और जब मैं एंट्री करता हूं उस टाइम वो लॉस दे देता है। तो मार्केट में एक ही गेम है कि आप क्या करो कि आप सही जगह पे एंट्री लो। जो भी प्रॉफिटेबल trader है वो सही जगह पे एंट्री लेते हैं और सही जगह पे एग्जिट करते हैं। लोग क्या करते हैं, एंट्री अगर सही जगह पे ले भी लिया तो वो क्या करते हैं, जल्दीबाजी में वो ज़्यादा पॉइंट कैच नहीं कर पाते हैं और दो तीन पॉइंट कैच करके, दस पॉइंट कैच करके वो क्या करते हैं, मार्केट से निकल जाते हैं और ओवरऑल वो लॉस में ही रहते हैं। ओके, तो सही जगह पे एंट्री करके सही जगह पे एग्जिट करना भी वो आपको सीखना पड़ेगा और वो चीज़ आएगा साइकोलॉजी से, बार बार प्रैक्टिस करने से और रियल मनी के लगा के ही आएगा। ओके, तो मैं अपना जर्नी बताता हूँ कि इस टाइप से मैंने कोर्स बाय किया, धीरे धीरे कभी वर्कशॉप में तैंतीस हज़ार रुपया दिया, उसमें वर्कशॉप में पैसे दे के भी लॉस किया, काफ़ी ज़्यादा लॉस किया, पचास हज़ार के करीब में लॉस किया। अब मेरे पास घंटा कुछ नहीं बचा, कुछ भी नहीं बचा, नहीं कैपिटल बचा और नहीं कोर्स बाय करने के लिए पैसे बचे। अब मैं निराश हो गया था कि भाई देखो अब मेरा एज हो गया है, बीस बाईस साल का एज हो गया, अब इस एज में क्या होगा कि धीरे धीरे जो क्या जो मेरे दोस्त है जो मतलब वो करते हैं कॉलेज में है तो वो अच्छे कॉलेज में है, उसका कभी ना कभी जॉब में जॉब लग जाएगा। कुछ लोग, कुछ दोस्त लोग जॉब भी ज्वाइन कर चुके हैं। अब मेरा क्या होने वाला है भाई, मेरा क्या होगा, क्योंकि घर का जिम्मेदारी धीरे धीरे मेरे ही सर पे आने वाला है। घर का बेटा हूँ तो जिम्मेदारी आएगा घर चलाने का, कैरियर पे आफत लगा हुआ है, अब ये सब टेंशन है, नहीं कैपिटल है, कैपिटल का भी जुगाड़ करना है, ये सब चीज़ है। तो भाई धीरे धीरे माथा पगलाने लगा। धीरे धीरे क्या हुआ, धीरे धीरे फिर से कॉन्फिडेंस आया, फिर से कैपिटल ऐड किया, फिर से जीरो हुआ। <laughs> फिर मार्केट जो है ना आपको कुछ देने से पहले आपको ये निचोड़ लेगा, निचोड़ लेगा। लेकिन मेरा एक ही माइंडसेट था और शायद हर एक प्रॉफिटेबल के trader का यही माइंडसेट होता कि मार्केट अगर पैसे लिया है, देखो मार्केट आपसे पैसे कौन लेता है, आ, अगर आप बाई कर रहे हो तो कोई सेल किया होगा, आपका लॉस हुआ तो सेलर का प्रॉफिट होगा, सेलर का लॉस होगा तो आपका प्रॉफिट होगा, बस यही चीज होता है। मार्केट बीच में तो पैसे नहीं ले जाते हैं, मार्केट में क्या होता है, थोड़ा सा आप टैक्स दे देते हो, थोड़ा सा आप ब्रोकरेज दे देते हो, यही सब चीज ना। बाकी पैसे तो एक दूसरे इंसान के बीच में लेन देन होता है, तो कोई ना कोई मेरा पैसा लिया तो मैं भी उससे पैसा लूंगा भाई, मैं बनिया हूँ। और बनिया क्या होता है, बनिया के पैसे से बिजनेस से काफ़ी अच्छा संबंध होता है, होता है। देखो अब जाति बात मैं यहाँ पे नहीं ला रहा हूँ, लेकिन एक होता है कि भाई इसके खून में ही आ जाता है, जैसे मारवाड़ी हो गया, बनिया हो गया, बहुत सारे लोग होंगे इस, इस टाइप से। ओके, तो मैं ये सोचा कि भाई मेरे से कोई लिया है तो मैं भी इस, मैं भी मार्केट से पैसे निकालूंगा एक ना एक दिन। और फिर धीरे धीरे सीखते गया, सीखते गया, बहुत सारे लोगों को फॉलो किया, बहुत सारे स्ट्रेटजी फॉलो किया। एट द एंड मुझे ये पता चला कि मार्केट में कुछ भी सीक्रेट नहीं है, बस वही प्राइस एक्शन, वही सब कुछ है, बस हमें यहाँ पे एंट्री लेना है और सही जगह पे एग्जिट लेना है और हमें एक कैलकुलेशन करना है, कैलकुलेट करना है कि भाई देखो इतना one is to two profit लेंगे तभी हम प्रॉफिटेबल trader होंगे। दस पॉइंट अगर दिन में कैच करते हैं और पाँच पॉइंट लॉस करते हैं तो बाईस Trading सेशन में कितना पॉइंट मेरे पास बचेगा, ये सब कुछ आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा। तभी मार्केट में जाके मान लो कि मार्केट में आप दस दिन प्रॉफिट किए और दस दिन लॉस भी किए तो आपको वन इज टू टू लिए होंगे तभी आप प्रॉफिटेबल trader होंगे। दस दिन में लॉस किए, दस दिन प्रॉफिट किया, वन इज टू वन है तो आपको घर से ही अपना ब्रोकरेज देना पड़ेगा। ओके, तो इस टाइप से हो जाता है, आपको सब कुछ कैलकुलेशन करो। मार्केट में कुछ भी ऐसा सीक्रेट नहीं है। हाँ, कुछ चीज़ें होता है जो आपको दिखता है, आपको कॉन्फिडेंस नहीं मिलता है, आप सही जगह पे एंट्री नहीं लेते हो, सही जगह पे एग्जिट नहीं करते हो। अगर आप कहीं पे एंट्री भी ले भी लिए तो आपको एग्जिट करने के टाइम आपका हाथ थरथराने लगेगा कि भाई मैं एग्जिट कर लेता हूँ, एग्जिट कर लेता हूँ, मार्केट रिवर्स हो गया तो मेरा प्रॉफिट चला जाएगा और आप एग्जिट करते हो मार्केट और भी आपके आपके हिसाब से आप जिस साइड भी ट्रेड लिए हो उस साइड दो सौ पॉइंट चला जाता है और आप पछताते हो कि भाई मैं एग्जिट बेकार कर लिया। इससे अच्छा आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा लो। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस बहुत ही बेहतरीन चीज़ है और आप बोलोगे तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा। ओके, तो देखो माइंडसेट साइकोलॉजी साइकोलॉजी बनेगा आपका। एक लॉट से प्रैक्टिस करो और छोटे से कैपिटल को आप जब बड़े कर लोगे, बहुत सारे ऐसे trader हैं जो छोटे से कैपिटल को बड़े कर लिए, मतलब पचास हज़ार कैपिटल से अस्सी हज़ार एक लाख कर लिए, तो उसको पता चल जाता है कि भाई पचास हज़ार को अस्सी हज़ार कैसे किया जाता है। वही पाँच लाख को वो आठ लाख भी बना सकता है, जब पचास हज़ार को अस्सी हज़ार बना सकता है तो तो इस टाइप से हो जाता है। पहले आप छोटे से कैपिटल से सीखो, उसको धीरे धीरे ग्रो करना सीखो। पचास हज़ार से दस हज़ार पाँच हज़ार से कुछ नहीं होने वाला, कम से कम तीस चालीस हज़ार मार्केट में आपको लेके आना पड़ेगा। लेके तब आना पड़ेगा जब आपको लगे कि सीख लिए हो। ओके, और पूरा कैपिटल कभी भी मत लेके आओ और क्या बोलते हैं लोन लेके या किसी भी चीज़ ऐसे चीज़ें से Trading मत करो। खुद का पैसा होना चाहिए, जो वैसा ही पैसा मार्केट में लगाओ जिसको खोने से आपको डर ना लगे और आपके फाइनेंशियल कैरियर, आपके घर के स्थिति को ख़राब ना करे, वही पैसे आप मार्केट में लेके आओ। वरना क्या होता है, बहुत सारे लोग पर्सनल सेविंग, बच्चा को पढ़ाने का पैसा लगा देते हैं, घर बेच देते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते हैं जो मैंने देखा हुआ है। तो ऐसा चीज़ आप नहीं करो, कॉन्फिडेंस के साथ ट्रेड करो। और इसमें भी देखो सक्सेस रेट कम है ना, तो लोग इसलिए बोलते हैं कि ये जुआ है। लेकिन आप देखो आईएएस के डीएम का प्रिपरेशन करते हो, आईएएस आईपीएस का प्रिपरेशन करते हो, उसमें 0.27 का क्या होता है कि रेशियो होता है, आप निकाल सकते हो। ओके, आप आईआईटी का जेईई का क्या तैयारी करते हो तो उसमें 10-20% का चांसेस होता है कि आप जेईई पास कर सकते हो। नीट का, डॉक्टर का एंट्रेंस का जो परीक्षा होता है नीट का, नीट में क्या होता है, नीट में शायद तीन परसेंट चांसेस होता है, तीन परसेंट ही चांसेस होता है कि आप इसमें नीट का एग्जाम निकाल सकते हो एक बार में। ओके, तो ये सब चीज़ होते हैं। तो चांसेस आर वेरी लो, बहुत ही लो होता है चांसेस कि आप इसमें निकाल सकते हैं। अब जो वो होता है कि स्टार्टअप बिजनेस आजकल बहुत ही बूम पे है। स्टार्टअप बिजनेस में ऐसे क्या होता है, 90% 95% स्टार्टअप बिजनेस क्या होता है कि फेल हो जाते हैं। तो इसका मतलब नहीं है कि स्टार्टअप करना एक जुआ हो गया, नीट का प्रिपरेशन करना जुआ हो गया, तो ये सब चीज़ नहीं है। बस उसमें जो होते हैं सक्सेस रेट बहुत ही कम होते हैं, तो और सक्सेस रेट कम होते हैं जिसमें कैरियर भी बहुत बेस्ट होता है। उसमें अगर आप एक बार निकाल लिए तो करोड़पति भी बन सकते हैं, इस टाइप से है। ओके, तो आपको हार नहीं मानना है, आपको अच्छे से प्रिपरेशन करना है, अच्छे से आपको तैयारी करना है, सब कुछ मार्केट में कैलकुलेट करो, कितना पॉइंट लेंगे, कितना पॉइंट मार्केट से निकलेंगे तो प्रॉफिट हो सकता है, कितना रिस्क एंड रिवॉर्ड होना चाहिए, कितना एक्यूरेसी होना चाहिए, ये सब चीज़ मैथमेटिक्स है। बाकी खाली टाइम में चार्ट रीडिंग करो, एक मिनट के कैंडल पे पाँच मिनट, पंद्रह मिनट, वन वीक, वन डे, ये सब चीज़ एनालिसिस करो और देखो कि निफ्टी बैंक मूव कर रहा है तो banknifty कैसा कर रहा है, ये दोनों में कॉम्बिनेशन ढूंढो, कुछ ना कुछ ऐसा ढूंढो, बड़े जो लोग बोलते हैं उसको फॉलो करो और देखो कि आपका कैरियर चेंज कैसे होता है। और एक ही चीज़ को फॉलो करते रहो, करते रहो, ये नहीं कि आज इसको फॉलो किया कल उसको फॉलो किया, ऐसे में खिचड़ी बन जाएगा। ओके, और आप सबको सिखाने के लिए एक जेन्यून कोर्स लेके आया हूँ। बहुत सारे लोग फेक कोर्स बनाते हैं कि भाई ये है वो है, उसके कोर्स में कुछ नहीं होता। मैं एक जेन्यून कोर्स बनाया हूँ जिसमें मैं ए टू जेड सबको सिखाने वाला हूँ, zero to hero price action बताने वाला हूँ, बेसिक से एडवांस तक, सीक्रेट मैं अपना एंट्री एग्जिट बताने वाला हूँ उस कोर्स में, पूरा बताऊंगा वीडियो बना के।
और आपको बताने वाला हूं कि candle stick psychology, candle stick zero to hero वाला पूरा एकदम, उसमें मैं अपना तीन हज़ार का कोर्स है जिसमें से दो हज़ार का तो स्ट्रेटजी मैं फ्री दिया हूँ, नाइन डी टू स्ट्रेटजी जो है उसमें फ्री है, जीरो टू हीरो जो एक्सपायरी डे स्ट्रेटजी है उसमें फ्री है। और आप देखते हो कि डी टू स्ट्रेटजी और एक्सपायरी डे स्ट्रेटजी कितना प्रॉफिट देता है। दो हज़ार का स्ट्रेटजी फ्री है, मात्र एक हज़ार का आपका वहाँ पे कोर्स पड़ने वाला है। टोटल तीन हज़ार आपको पे करना पड़ेगा, ओके, जिसमें से दो हज़ार का स्ट्रेटजी मैं फ्री में बताऊंगा। और भी बहुत सारी चीज़ मैं आपको बताऊंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको कोर्स का लिंक मिल जाएगा, आप चेकआउट करो, उसका डिस्क्रिप्शन पढ़ो, उसमें आपको सब कुछ डिटेल्स मिलने वाला है। और चैनल सब्सक्राइब करो, Telegram group जरूर ज्वाइन करो। बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।